चंद्रगुप्त मौर्य का जीवन एक अमिट प्रेरणा का उदाहरण है, जो दिखाता है कि कठिनाईयों के बावजूद कैसे एक साधारण युवक महानता की उचाईयों को छू सकता है। उनका जन्म 340 ईस्वी पूर्व होने का अनुमान है और उनकी आरंभिक जीवन की प्रिष्ठ भूमी साधारण परिवार में थी। प्रारंभ में चंद्रगुप्त ने कई चुनोतियों का सामना किया, लेकिन उनके अंदर छिपी प्रतिभा को पहचानने वाले चानक्य ने उ अध्यम से अपनी योजना को अंजाम दिया। चंद्रगुप्त की नेत्रित्वक्षमता और चानक्य की बुद्धिमत्ता ने उन्हें उस समय के सबसे शक्तिशाली सामराज्य की नीव रखी। 322 इसा पूर्व में चंद्रगुप्त ने मगद सामराज्य पर अधिकार किया और मौर्य सामराज्य की स्थापना की। यह सामराज्य धीरे-धीरे पूरे उत्तर भारत में फैल गया, जिसमें अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, हिमालय और बंगाल शामिल थे। यह प्रशासन चानक्य के अर्थ शास्त्र के सिध्धानतों पर आधारित था, जिसमें स्थाई सेना, मजबूत खुफिया तंत्र और विभिन प्रांतों का प्रशासन शामिल था. करसंग्रह, व्यापार और समाज कल्यान के लिए नियमों का निर्मान किया, जिसने सामराज्य को एक व्यवस्थित दिशा में आगे बढ़ाया. चंद्रगुप्त मौर्य की कहानी यह सिखाती है कि धैर्य, साहस और सही मार्गदर्शन से किसी भी बाधा को पार किया जा सकता है. उनके द्वारा स्थापित मौर्य सामराज्य ने भारतिय एतिहास में एक महत्वपूर्ण अध्याय लिखा, जो हमेशा प्रेरित करता रहेगा.